वे गाईज वेलकम टू एल्पी ब्यूटी चैनल आज हम बताएंगे हेयर फोल कंट्रोल टिप्स के बारे में कि आपके भी बाल बहुत ज़ड़ ज़ड़ रहे हैं और आप परिसान हो चुके हैं सब कुछ लगा के ठख चुके हैं तो मैं आपके लिए में क्या है और इजी सा हो जाएंगे तो आपका बाल ज़ड़ना एक दम कंट्रोल हो जाएगा और बालों की ग्रोथ ली बहुत तेजी से बढ़ेगी तो चली बताते हैं क्या है वह पहले आप मेरी वीडियो को सब्स्क्राइब कर दीजिए और बगल में जो बैल आइकन उसको में दबा दीजिए कोई भी नए वीडियो अप्लोड करें ताब उसको देख सके और उसका फायदा उठाता के प्लीज मेरे वीडियो को जाएज जाएदा सेयर किजिएगा विटामीनी की कैप्सूल एवियन 400 एमजी की विटामीनी की कैप्सूल है आप पूर मार्केट में फानी से मिल जाएग अब इसकी आपको बाल में जिसना अफजाब हो जाएगा उतना ले लीजी मैं चारपांच नो लेकर आपको बस बता देखिए अप्लाई करने के लिए आप चाय कर लिजेगा घर से कि मैंने इतना निकाल लिया है ठीक है अब आप मैं एक फिन ले ली हूँ इसकी मदब से इसको फंक्चर कर लेना है अब आपको जहां जहां भी पाटिंग करके मांगोगी इस तरीके से अपलाई करना है अगर आपके जहां पर जहड़ चुके बाल वहां पर आप एसे डारेक्टली इसको गिराके और डेली मुसाच करेंगे तो आपके नई बाल निकल जाएंगे गंजापन भी खतम होता है इससे बहुत जादा हेयरफॉल हो गया तो पूरा बालो में से पाटिंग करके डारेक्टली में तो अपलाई करेंगे अब चाहें तो उसको नारियल खोड़का नारियल पेल में पांचे केट्फूर में लाकी आप अपलाई कीजिए प्रिकर इस तरिके से सारे बालो में अपलाई करेंगे दूसरा कैप्सूल इससे जड़े बहुत ज्यादा मजबूत होती है इसको आप जड़ जड़ में अपलाई कर लीजिए और बाकी के बालो में आप जो भी तेल हमेशा यूज करते हैं वो लगा सकते हैं यूज जड़ दूस्ट्री जड़े जड़े लीजिए इस तरी की फिर्फोला रांगी जार जाने वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इसका फैदा उठा तके और हाँ सारे बालों में तेल जरूर लगाईगा क्योंकि और बाल दुखे रहेंगे तो तूतने का डर रहता है सिर्फ जड से जड मजबूत है जाएंगे बागी बालों में तेल जरूरी है तो आप तेल लगाईगा सबस्क्रीब यडारे बाबालों में लगाई बालों म।ल्ट करते हैं ती county दबसेट थोगए вид झाल झाल झाल